हे गाइस, मैं हूं नवीन और आप देख रहे हैं Unboxadda. Unboxadda में एक बार फिर से स्वागत करता हूं मैं आप सभी का। जैसा कि थंबनेल में आपने देखा, आज के इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं, अनबॉक्सिंग करने वाले हैं बेला विटा लग्जरी की ओर से आने वाला सीओ मैन परफ्यूम। जी हाँ दोस्तों, सीओ मैन परफ्यूम फाइनली मैंने परचेज कर लिया है। इसकी काफी ज्यादा डिमांड थी। चलिए सबसे पहले बेला विटा लग्जरी का ये जो परफ्यूम है उसकी अनबॉक्सिंग वीडियो देख लेते हैं।
तो गाइज अमेजन की ओर से जो पार्सल है बेला विटा का वो रिसीव हो चुका है। यहाँ पर अमेजन की ब्रांडिंग है, अमेजन प्राइम लिखा हुआ है। चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद सबसे पहले बिल यहाँ पर मिल चुका है मुझे एंड उसके बाद जो प्रोडक्ट है उसे बाहर निकालेंगे। बिल पर यहाँ पर जो प्राइस आपको दिखाई दे रही है यहाँ पर चार सौ अस्सी रुपीज। अब बेला विटा लग्जरी का सीओ मैन परफ्यूम का जो बॉक्स है मेरे सामने आ चुका है। बेला विटा लग्जरी का यहाँ पर जो परफ्यूम है उसकी इमेज लगी हुई है। चलिए प्लास्टिक को हटाते हैं एंड उसके बाद इसको ओपन करते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो बॉक्स है मेरे सामने आ चुका है Bella Vita luxury C O man का। इस तरह का व्हाइट कलर का काफी प्रीमियम सा बॉक्स है। यहाँ पर ब्रांडिंग दी गई है और बाकी यहाँ पर परफ्यूम का नाम वगैरह दिया गया है। चलिए ओपन करते हैं बॉक्स को। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का Bella Vita C O man perfume देखने को मिल जाता है। इसकी बोतल जो है काफी प्रीमियम लग रही है, ब्लैक कलर की है, साथ ही साथ गोल्डन कलर का यहाँ पर ब्रांडिंग है और गोल्डन कलर का ही लिड ऊपर दिया गया है। नीचे यहाँ पर आपको इसकी डेट वगैरह, मैन्युफैक्चरिंग डेट और साथ ही एम आर पी वगैरह दी गई है। तो ये सारी डिटेल आपको बोतल के ऊपर मिल जाती है। साथ ही साथ इसका जो लिड है वो भी काफी अच्छा लग रहा है, कलर कॉम्बिनेशन काफी ज्यादा अच्छा है। अब चेक करते हैं इस परफ्यूम को, इसकी फ्रेग्रेंस वगैरह।
कुछ इस तरह का बॉक्स मिल जाता है Bella Vita luxury C O man perfume का। एंड इसके साथ ही साथ पर्सनली मैं इसे कुछ दिनों से यूज कर रहा हूँ। जैसे ही मेरे पास डिलीवर हुआ उसके बाद मैंने इसे यूज करना स्टार्ट कर दिया ताकि मैं आपको एक जेन्युइन और रियल रिव्यू दे सकूं इस परफ्यूम के बारे में। साथ ही साथ अगर बात करें बोतल की तो इस तरह की बोतल मिल जाती है ये। तो बेसिकली इस वीडियो में हम बताने वाले हैं बेला विटा के इस परफ्यूम के बारे में। बेसिकली मैंने आपको अनबॉक्सिंग करके दिखा दी। अब बात करते हैं बेला विटा के इस परफ्यूम के फ्रेग्रेंस के बारे में, इसकी लॉन्गिविटी की बात करने वाले हैं, कितने देर तक ये ठहरने वाला है आपके स्किन पर, आपके क्लोथ पर, एंड इसके साथ ही साथ इसकी फ्रेग्रेंस कैसी है, पर्सनली मुझे कैसा लगा, बिल्कुल जेन्युइन रिव्यू होने वाला है, नॉन स्पॉन्सर्ड वीडियो होने वाला है। ये पर्सनली मैंने परचेज किया है। चलिए सारी डिटेल जान लेते हैं। तो सीओ मैन परफ्यूम है, हंड्रेड एम एल के कंटेनर में मिल जाता है और इस तरह की आपको पैकेजिंग मिल जाती है। यहाँ पर जो है आपको ब्लैक कलर की एक बोतल मिल जाती है जो कि कांच की बोतल है और ऊपर आपको गोल्डन लिड मिल जाता है जो कि एक अच्छी खासी पैकेजिंग लगती है। हालांकि इस पर थोड़ा बहुत और काम किया जा सकता था पैकेजिंग पर, फिर भी जो पैकेजिंग है वो काफी ज्यादा प्रीमियम लग रही है। बेला विटा की हल्की सी ब्रांडिंग है। इसके साथ ही साथ बात करें तो हंड्रेड एम एल की बोतल में आपको परफ्यूम मिलता है। साथ ही साथ अगर बात करें परफ्यूम के नोट्स की, सबसे ज्यादा इसके इंपॉर्टेंट नोट्स है तो मिडल नोट, टॉप नोट, साथ ही साथ बेस नोट, सभी के बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहले टॉप नोट्स की बात करते हैं। इसमें जो टॉप नोट आपको मिल जाता है, ब्रांड की तरफ से जो दावा किया जा रहा है वो पहले जान लेते हैं एंड उसके बाद रियल में मुझे कौन कौन सी फ्रेग्रेंस फील हुई, कौन कौन से नोट्स मुझे मिले, इस परफ्यूम को स्मेल करने के दौरान, यूज करने के दौरान वो बताऊंगा। साथ ही साथ लास्ट में इसके कंक्लूजन के बारे में बताने वाला हूं कि ये परफ्यूम आपको परचेज करना चाहिए, नहीं परचेज करना चाहिए, सारी डिटेल जानने वाले हैं। वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। इसमें पंद्रह परसेंट परफ्यूम ऑयल कॉन्सेंट्रेशन है, I F R A certified है, ब्रांड की तरफ से बताया गया है, इंटरनेशनल फ्रेग्रेंस एसोसिएशन से अप्रूव्ड है। साथ ही साथ इसके बारे में और भी काफी सारे दावे ब्रांड की तरफ से किए गए हैं। इसकी लॉन्जिविटी की बात करें तो ब्रांड की तरफ से आठ घंटे का दावा किया गया है, लेकिन पर्सनली मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा है Bella Vita ceo man के बारे में, उसके बारे में जानेंगे। अब बात करते हैं सबसे पहले टॉप नोट के बारे में जो कि ब्रांड ने दर्शाए गए हैं इसकी पैकेजिंग में। ब्रांड की ओर से जो टॉप नोट बताए गए उनके बारे में जानते हैं, उसके बाद मिडल नोट, उसके बाद बेस नोट एंड पर्सनली मेरा क्या जो है एक्सपीरियंस रहा है, कौन कौन से नोट्स इसमें मिले हैं, कौन कौन से नोट्स मिसिंग है, वो सारी चीजें जानने वाले। बेला विटा ब्रांड का कहना है कि ये जो परफ्यूम ऑयल है वो फ्रेंच से इंपोर्ट किए हैं और बोटल्ड जो है इंडिया में किए गए हैं, यानी कि इन्हें जो है इंडिया में जो है इन्हें बनाया गया है और पैकेजिंग इंडिया में की गई है। चलिए अब जानते हैं इसकी बाकी डिटेल्स के बारे में। टॉप नोट की बात करें तो इसमें टॉप नोट में आपको कौन कौन से नोट्स मिल जाते हैं। टॉप नोट्स की बात करें तो यहाँ पर सिट्रिक टॉप नोट आपको मिल जाता है, जिसमें जो है आपको लेमन जैसी थोड़ी सी फ्रेग्रेंस आएगी। अगर मिडल नोट की बात करें, मिडल नोट एरोमेटिक है। बेस नोट की बात की जाए तो वुडी टच आपको मिल जाएगा। ये जो है ब्रांड की तरफ से दावा किया जा रहा है। अब पर्सनली मुझे क्या फील हुआ वो सारी चीजें मैं आपको बता देता हूँ। अगर बात करें टॉप नोट की तो बेसिकली आपको टॉप नोट में तो बेला विटा के सीओ मैन परफ्यूम के टॉप नोट में आपको सिट्रिक फील ही होगा, सिट्रिक ही फ्रेग्रेंस मिलेगी और आपको काफी अच्छी फ्रेग्रेंस मिल जाती है। थोड़ी माइल्ड फ्रेग्रेंस मिलती है, मतलब ऐसा नहीं है कि आपको जो है काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो इससे, माइल्ड सी आपको यहाँ पर फ्रेग्रेंस मिल जाती है जो कि पर्सनली मुझे अच्छी लगती है। इसके साथ ही साथ अगर बात करें डिस्टेंस की, one to one point five feet से जो है इसकी डिस्टेंस से आप इसकी फ्रेग्रेंस को फील कर सकते हो, इतनी दूर से इसकी फ्रेग्रेंस फील की जा सकती है, उससे ज्यादा आपको डिस्टेंस तक इसकी फ्रेग्रेंस जो है पता नहीं लगेगा। लॉन्जिविटी की भी बात करने वाले हैं आगे। अब बात करें कुछ फ्रेग्रेंस की, इसके नोट्स की, तो अभी देखिए स्टार्टिंग में तो आपको सिट्रिक नोट मिल जाता है। ब्रांड की ओर से जो की नोट दिए गए हैं लेमन, अगरवुड, इसके साथ ही साथ टोंका, साथ ही साथ यहाँ पर जो है लेवेंडर भी बताया गया है, बेसिल भी इसमें बताया गया है। तो ये सारे सारे इसके की नोट्स बताए गए हैं, लेकिन कौन कौन से नोट्स ऐसे हैं जो कि आपको फील होंगे और कौन कौन से नोट्स ऐसे हैं जो आपको बिल्कुल पता भी नहीं लगेगा इस फ्रेग्रेंस में, इस परफ्यूम में वो नोट्स हैं भी। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि लेवेंडर की जो आपको फ्रेग्रेंस है वो मतलब बिल्कुल पता चलेगी ही नहीं, मतलब मुझे भी बिल्कुल हल्का सा कहीं फील हुआ है, बाकी लेवेंडर का यहाँ पर कोई भी उतना ज्यादा नोट्स में पता नहीं लगा है इस बेला विटा के सीओ परफ्यूम में, सीओ मैन परफ्यूम में। अगर बात करें दूसरे ऐसे नोट्स की बात करें जो कि इसमें आपको पता नहीं लगेगा या फिर काफी कम पता लगेगा, वो है बेसिल। बेसिल का भी आपको उतना ज्यादा पता नहीं लगेगा, कहीं कहीं आपको जो है मिडल नोट के बाद हल्का फुल्का बेसिल का फील आ सकता है, उसकी फ्रेग्रेंस थोड़ी बहुत आ सकती है, बाकी बेसिल का भी आपको पता नहीं लगने वाला है इस फ्रेग्रेंस में। इसमें स्पाइसी टच भी है ऐसा ब्रांड का दावा है, लेकिन कहीं पर भी आपको स्पाइसी टच जैसा नहीं लगेगा।
लेकिन मुझे एक बात इसकी सबसे बेस्ट लगी कि ये जो बेला विटा का सीओ मैन परफ्यूम है, इसकी फ्रेग्रेंस बड़ी अच्छी है। मतलब फ्रेग्रेंस आपको काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लगेगी, काफी ज्यादा अच्छी लगेगी। फ्रेग्रेंस मुझे पर्सनली काफी ज्यादा अच्छी लगी। एक तो आपको जो है इसमें थोड़ा मिक्स नोट मिलेगा, आपको स्टार्टिंग में सिट्रिक सा नोट मिलेगा, साथ ही साथ आपको सिट्रिक नोट के साथ साथ फ्लावर नोट भी मिलने वाला है, यानी कि फ्लावर की जो फ्रेग्रेंस होती है वो भी आपको बेला विटा के सीओ मैन में मिलने वाली है, जो कि एक अच्छा कॉम्बिनेशन है। साथ ही साथ अगर बात करें इसकी लॉन्जिविटी की, तो देखिए ब्रांड का दावा है कि आठ घंटे तक ये टिक जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है, आठ घंटे तक नहीं टिक पाएगा ये परफ्यूम। अगर बात करें Bella Vita C O man के परफ्यूम की, तो लॉन्जिविटी की बात करें तो मैंने इसे कुछ टाइम तक यूज किया है, तीन चार बार मैंने इसे यूज किया है एंड उसके बाद कितना लॉन्ग ये टिक पाया है स्किन और क्लोथ्स पर वो बात करते हैं। तो मुझे लगा कि ये तीन से चार घंटे हार्डली टिक पाता है, इससे ज्यादा नहीं टिक पाता है। हालांकि चार घंटे पांच घंटे बाद भी इसकी माइल्ड सी फ्रेग्रेंस आपको पर्सनली फील होगी, लेकिन सामने वाले बंदे को फील नहीं होगी। यानी कि ऐसा नहीं है कि इसकी फ्रेग्रेंस लॉन्ग टाइम तक नहीं टिकती है, तीन चार घंटे तक तो इसकी फ्रेग्रेंस काफी ज्यादा अच्छी आती है, लेकिन चार घंटे बाद पांच घंटे बाद इसकी जो फ्रेग्रेंस है वो काफी माइल्ड होती चली जाती है, मतलब काफी ज्यादा माइल्ड होती चली जाती है। सिर्फ आपको पर्सनली फील होगा कि हाँ आपने कोई फ्रेग्रेंस कोई परफ्यूम लगा रखी है, सामने वाले बंदे को उतना ज्यादा फील नहीं होगा। तो अगर अभी विंटर का टाइम है और अगर आप इसे समर में यूज करोगे तो इसकी जो लॉन्जिविटी है और भी कम हो जाएगी, तो लॉन्जिविटी में ज्यादा बेटर परफॉर्म नहीं कर पा रहा है ये, एक डीओ से थोड़ा बेटर परफॉर्म कर रहा है। हालांकि इसकी प्राइसिंग की बात करते हैं तो ये अंडर फाइव हंड्रेड आपको मिल जाता है एंड अंडर फाइव हंड्रेड में एक बेस्ट परफ्यूम मुझे लगा वैसे। इसके साथ ही साथ मैंने एक और परफ्यूम है जो कि आपको काफी ज्यादा अच्छे प्राइसिंग में मिल जाता है, हंड्रेड एम एल के बोतल में मिल जाता है, बर्गामोट परफ्यूम। उसके बारे में भी मैंने बताया हुआ है, वो भी आप वीडियो जाकर के देख सकते हो। साथ ही साथ कुछ और परफ्यूम और डीओ के बारे में भी चैनल पर बताया हुआ है, वो भी वीडियोस आप जाकर के देख सकते हो। चैनल पर वीडियोस अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन में और साथ ही आई बटन में कुछ वीडियोस के लिंक दे दूंगा और भी काफी सारे वीडियोस आपको चैनल पर मिल जाएंगे। इस चैनल पर आपको जेन्युइन रिव्यू मिलता रहता है। अब बात करते हैं मेरे पर्सनल रिव्यू के बारे में, तो Bella Vita C O Man perfume जो है पर्सनली इसकी फ्रेग्रेंस मुझे काफी ज्यादा अच्छी लगी। इसकी फ्रेग्रेंस जो है हार्ड नहीं है, बल्कि आपको माइल्ड सी परफ्यूम की जो फ्रेग्रेंस है वो मिलने वाली है, जो कि पर्सनली मुझे अच्छी लगती है। एक माइल्ड सी परफ्यूम की फ्रेग्रेंस अच्छी लगती है। अब बात करते हैं कौन कौन इसे यूज कर सकता है और किन किन ओकेजन्स पर यूज किया जा सकता है Bella Vita C O man perfume. आप अगर स्टूडेंट हो कॉलेज या फिर स्कूल के, डेफिनेटली आप इसे यूज कर सकते हो। या फिर आपके कॉलेज स्कूल में कोई फंक्शन है, जैसे कि कोई भी फंक्शन आपके स्कूल में हो सकता है, तो उस फंक्शन में आप चाहें तो इसे यूज कर सकते हो डेफिनेटली। लेकिन अगर आप कॉलेज स्टूडेंट नहीं हो, अगर आप ऑफिस जाते हो तो भी आप इसे यूज कर सकते हो। ओकेजन के हिसाब से पार्टी वगैरह में थोड़ा बहुत आप इसे ट्राई कर सकते हो, बाकी छोटे मोटे फंक्शंस में आप ट्राई कर सकते हो। एक अच्छी आपको फ्रेग्रेंस देने वाला है, अच्छा फील देने वाला है, अच्छा टच देने वाला है सिट्रिक और फ्लावर का।
लेमन की सिट्रिक सी फ्रेग्रेंस आपको अच्छी लगती है, फ्लावर की फ्रेग्रेंस आपको अच्छी लगती है तो डेफिनेटली परचेज कर सकते हो। एंड इसके साथ ही साथ ये सीओ मैन जो परफ्यूम है वो यूनिसेक्स परफ्यूम है। वैसे सीओ मैन जो परफ्यूम है बेसिकली वैसे तो मेंस के लिए है, लेकिन ये यूनिसेक्स परफ्यूम है, दोनों ही इसे यूज कर सकते हैं, गर्ल्स बॉयज दोनों यूज कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ बेला विटा के ये जो परफ्यूम है इसके कंक्लूजन की बात करें कि आपको अंडर फाइव हंड्रेड में परचेज करना चाहिए नहीं परचेज करना चाहिए। देखिए अगर आपको सिट्रिक और फ्लावर की फ्रेग्रेंस पसंद है तो डेफिनेटली आप परचेज कर सकते हो, आपको एक काफी अच्छी माइल्ड सी परफ्यूम की फ्रेग्रेंस मिलने वाली है। साथ ही साथ longevity four to five hour की लॉन्जिविटी मिल जाएगी, ज्यादा आप जो है एक्सपेक्ट मत कीजिएगा। आने वाले टाइम में कुछ और भी परफ्यूम में टेस्ट करके आपको बताने वाला हूं। अगर आप पर्सनली किसी परफ्यूम को या किसी भी प्रोडक्ट को रिव्यू करवाना चाहते हो उस चैनल पर तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा, मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा उस प्रोडक्ट को आपके लिए लाने की, उसे टेस्ट करने की, उसका रिव्यू आपके साथ शेयर करने की पूरी कोशिश करूंगा। I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और इसी तरह की जेन्युइन वीडियोज के लिए, रिव्यू वीडियोज के लिए हमारे साथ बने रहिए। अनबॉक्सिंग रिव्यू वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर ऑल वाला बटन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। अगर आप बेला विटा के इस परफ्यूम को परचेज करना चाहते हो डेफिनेटली परचेज कर सकते हो, कोई इशू देखने को नहीं मिलेगा। फोर टू फाइव आवर्स की लॉन्जिविटी मिल जाएगी। फ्रेग्रेंस पर्सनली मुझे काफी अच्छी लगी, लेकिन काफी ज्यादा लॉन्ग लास्टिंग सोचकर आप इसे मत लीजिएगा। ब्रांड का दावा है आठ घंटे टिकेगा, उतना ज्यादा नहीं टिक पाएगा आठ घंटे, चार से पांच घंटे आपको अच्छी माइल्ड सी फ्रेग्रेंस मिलेगी। पांच घंटे बाद भी हालांकि ये बिल्कुल खत्म नहीं होगा, हल्की सी फ्रेग्रेंस आपको मिलेगी, लेकिन सिर्फ खुद को ही सिर्फ फील होगा, सामने वाले पर्सन को आपको उतना ज्यादा फील नहीं होगा पांच घंटे के बाद, चार घंटे के बाद। लेकिन इसके साथ ही साथ फ्रेग्रेंस वाकई में मुझे पर्सनली काफी ज्यादा अच्छी लगी। इसके साथ ही साथ जरूरी नहीं कि आप हंड्रेड एम एल की बोतल लो, इसका एक छोटा पैकेज भी आता है जिसका ऑफर मैंने कई बार अपने टेलीग्राम चैनल पर बताया। वैसे वो महंगा आता है लेकिन मैंने कई बार उसका ऑफर बताया हंड्रेड रुपीज के आसपास में, तो हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। इसका भी मैं कई बार ऑफर बताता रहता हूँ सस्ते प्राइस में, हालांकि ये अंडर फाइव हंड्रेड मिलता है लेकिन कई बार मैं इसका सस्ते ऑफर बताता हूँ टेलीग्राम चैनल पर, जिससे कि आप इसे कम प्राइस में परचेज कर सको। साथ ही इसका बेस्ट ऑफर लिंक में मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन से आप इसे इजीली परचेज करना चाहें तो कर सकते हैं। बाकी पर्सनली मुझे अच्छा लगा इसीलिए मैंने आपके साथ वीडियो शेयर किया। इस परफ्यूम का काफी ज्यादा ट्रेंड भी चल रहा है, इस परफ्यूम इस ब्रांड के बारे में काफी ज्यादा हाइप क्रिएट की जा रही है कि काफी ज्यादा तगड़ा परफ्यूम है। हालांकि फ्रेग्रेंस काफी अच्छी है लेकिन लॉन्जिविटी उतनी अच्छी नहीं है। ये मैंने सारी डिटेल इस वीडियो में कवर करने की कोशिश की। I hope आपको ये वीडियो पसंद आ गई। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और इस जेन्युइन रिव्यू वीडियोस के लिए हमारे साथ बने रहिए। मिलते हैं इसी तरह के एक और अनबॉक्सिंग रिव्यू वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए और मस्त रहिए।